Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Biology of personality में बिहेवियरल जेनेटिक्स की बात करेंगे। बिहेवियरल जेनेटिक्स एक स्टडी है जिसमें ये चीज़ देखी जाती है कि इंडिविजुअल की पर्सनालिटी इनहेरिटेड कैसे होती है, मतलब वो इनहेरिटेड ट्रेट से कैसे होती है। जैसे एनिमल ब्रीडर्स होते हैं, उन्हें पता है कि वो सेलेक्टिव अगर ब्रीडिंग कराएंगे तो वो एक स्पेसिफिक जो उनके डिज़ायरेबल ट्रेट्स हैं हर एक स्पीशी जो ब्रीड है उसको अगर वो सेलेक्टिव ब्रीडिंग कराते हैं तो वो पर्टिकुलर ट्रेट उनको हर एक एनिमल से उसमें मिल सकते हैं। ऐसे ही जेनेटिक बिहेवियर जेनेटिक्स में ये देखा जाता है कि क्या हमारे पर्सनालिटी में भी जेनेटिक्स का कोई रोल होता है। एनिमल्स में तो खैर ये चीज़ प्रूव हो चुकी है सेलेक्टिव मेटिंग के थ्रू, बट अगर टेम्परामेंट ऑफ एनिमल का अगर हम उसको उससे करें, मैच करें ह्यूमंस के, तो क्या उसमें भी इन्फ्लुएंस होती है हेरिडिटी जेनेटिक्स की वजह से? तो ये उस चीज़ के ऊपर स्टडी करती है बिहेवियरल जेनेटिक्स। अब जब हम बिहेवियर को जेनेटिक्स से रिलेट करते हैं तो ट्विंस की स्टडी करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि ट्विंस में क्या होता है कि जेनेटिक्स सेम होते हैं, तो उसमें ये देखना पड़ता है कि क्या जेनेटिक्स अगर सेम है तो पर्सनालिटी भी बहुत सिमिलर होगी। तो the difference between monozygotic and dizygotic, मतलब मोनोजाइगोटिक मतलब आइडेंटिकल ट्विंस हो गए, डाइजाइगोटिक मतलब फ्रेटर्नल ट्विंस जो आइडेंटिकल इतने नहीं होते। तो इनके बीच में आ, क्या होता है कि आइडेंटिकल ट्विंस जो है वो हंड्रेड परसेंट अपना जेनेटिक मटेरियल्स वो करते हैं, शेयर करते हैं, मतलब दोनों का सेम होता है एकदम। लेकिन जो फ्रेटर्नल ट्विंस होते हैं उनका फिफ्टी परसेंट सिमिलर होता है। तो अब इन दोनों की पर्सनालिटी में कितना फ़र्क आता होगा इसकी वजह से उनकी जेनेटिक्स में सिमिलैरिटी होती है इतनी या थोड़ा बहुत, जो फिफ्टी परसेंट भी अगर सिमिलर होता है तो। और by comparing identical twins to fraternal twins, specially when twins can be found who were not raised in the same environment. अब जैसे यहाँ पे इन दो लोगों का आपको जो फोटो दिख रही है, ये जेम्स आर्थर है और जेम्स एडवर्ड है। ये वैसे तो ये ट्विंस हैं, लेकिन जब बर्थ के बाद ये दोनों ये दोनों अलग अलग हो गए थे, तो इसका मतलब दोनों का एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा अलग था। वो अलग जगह पे रहे थे, जेम्स आर्थर अलग जगह रहे थे, जेम्स एडवर्ड अलग जगह पे रहे थे, लेकिन ये बाय बर्थ तो ट्विंस थे। तो अब उस वजह से जेनेटिक्स की वजह से इनकी पर्सनालिटी में कितनी चीज़ें सिमिलर हुई, आ, मतलब कि एनवायरनमेंट का कोई फ़र्क पड़ा या नहीं पड़ा, ये सब चीज़ें पढ़नी ज़रूरी है जब हम ये देखते हैं कि हमारा जो बिहेवियर है या जो हमारी पर्सनालिटी है उस पर जेनेटिक्स का इन्फ्लुएंस कितना होता है। अब जो रिज़ल्ट आए हैं मिनेसोटा की ट्विन स्टडी में, उनके रिजल्ट्स यहाँ पे आपको ग्राफ में दिख जाएंगे।
यहाँ पे इन्होंने आपको इतना क्लियरली दिखाया हुआ है ग्राफ में। देखो जो ये आपको ऑरेंज कलर की दिख रही है लाइंस, ये आइडेंटिकल ट्विंस हैं, उनके ऊपर जो स्टडी हुई है। और ये जो ग्रे कलर की दिख रही है ये फ्रेटर्नल ट्विंस हैं। फ्रेटर्नल मतलब जो आइडेंटिकल नहीं होते देखने में, एक, एक जैसे नहीं होते। अब ये आपको कोरिलेशन की वैल्यू दिखा रहा है कि ये जो हमारे बिग फाइव ट्रेट होते हैं, जैसे एक्स्ट्रावर्जन में सबसे ज़्यादा कोरिलेशन आइडेंटिकल ट्विंस में है, फिफ्टी से भी ज़्यादा है, लेकिन फ्रेटर्नल ट्विंस में कोरिलेशन कम है। ऐसी एग्रीएबलनेस में भी ज़्यादा कोरिलेशन किस में आ रहा है, आइडेंटिकल ट्विंस में आ रहा है। तो ये पूरा जो ग्राफ यहाँ पे दिखा रखा है ये प्रूफ कर रहा है कि हर चीज़ में कोरिलेशन किस में ज़्यादा है आपस में। जब हम ट्विंस की स्टडी करते हैं जो आइडेंटिकल होते हैं, उनके कोरिलेशन ज़्यादा है, मतलब उनकी जितने भी ये ट्रेट्स यहाँ लिखे हुए हैं वो बहुत ज़्यादा मिलते जुलते हैं एज कंपेयर टू जो फ्रेटर्नल ट्विंस होते हैं। तो यहाँ पे एक तो ये चीज़ क्लियर हो गई कि जेनेटिक्स का बहुत ज़्यादा रोल होता है हमारे बिहेवियर ट्रेट्स में, और जिनका तो बिल्कुल ही जेनेटिक सिमिलर है उनके बिहेवियर में भी बहुत सिमिलैरिटी नज़र आती है। यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो गई है। फिर आती है अडॉप्शन स्टडीज़ कि अगर अडॉप्टेड होते हैं बच्चे, अडॉप्शन में क्या होता है कि उनकी जेनेटिक्स का नहीं पता होता, लेकिन उनका एनवायरनमेंट ये पता होता है कि कहाँ पे वो रह रहे हैं, कहाँ पे वो बड़े हो रहे हैं। तो if studying genetically identical twins raised in different environment, अगर जैसे दो ट्विंस हैं जिनको अलग-अलग लोगों ने अडॉप्ट कर लिया और वो अलग-अलग एनवायरनमेंट में अगर बड़े होते हैं, तो उससे हमें ये भी पता चल सकता है कि एनवायरनमेंट का कितना असर हुआ है। Then studying unrelated people who are raised in the same environment, और जो अनरिलेटेड लोग होते हैं जिनका आपस में कोई रिलेशन नहीं है, सपोज किसी का अपना खुद का बच्चा है प्लस उसने उन्होंने एक और अडॉप्ट किया है, दोनों अनरिलेटेड हैं एक दूसरे से, जेनेटिक्स दोनों के अलग-अलग हैं, लेकिन वो एक ही घर में बड़े हो रहे हैं, तो इन दोनों को हम स्टडी करके पता कर सकते हैं कि एनवायरनमेंट का कितना रोल होता है। तो by comparing adopted children to their adoptive parents and siblings, if possible to their biological parents who have not raised them, researchers can uncover some of the shared and non-shared environmental and genetic influence. तो मतलब अडॉप्टेड चिल्ड्रन की स्टडी से हम ये देख सकते हैं कि जेनेटिक्स की वजह से क्या फ़र्क आया, एनवायरमेंटल की वजह से क्या फ़र्क आया। Adoption studies have confirmed what twin studies have shown. Genetic influence account for a great deal of personality development regardless of shared and non-shared environment. तो जब अडॉप्शन स्टडीज करी थी तो उसका रिजल्ट में ये चीज़ कंफर्म हो गई थी कि जेनेटिक्स का रोल काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल है, मतलब हेरिडिटी का रोल ज़्यादा पावरफुल है as compare to environment. Environment चाहे शेयर्ड हो चाहे नॉन शेयर्ड हो, अगर जेनेटिक सिमिलर है तो उनकी पर्सनालिटी भी सिमिलर ही होती है।
करंट फाइंडिंग्स क्या हैं इसमें? Several studies have found that five personality factors have nearly 50% rate of heritability. Heritability का मतलब होता है तो degree to which changes in some trait within a population can be considered due to genetic influence. मतलब जो फाइव फैक्टर मॉडल है उसकी 50% हेरिटेबिलिटी है कि 50% जो है वो लोगों में जेनेटिक्स की वजह से ज़रूर होगा। तो ये करंट स्टडी में मिला है कि उसकी जो डिग्री है उस ट्रेट की चेंज होने से विद इन अ पॉपुलेशन वो चेंज होगा कितना, जेनेटिक्स की वजह से वो 50% है हेरिटेबिलिटी। तो ये मेजर फाइंडिंग है करंट स्टडीज़ की। और जो स्टडीज़ और होती हैं जेनेटिक्स में, पर्सनालिटीज़ में, उससे हमें यही पता चलता है कि पर्सनालिटी ट्रेट्स में कितने वेरिएशंस आते हैं। और this also means that environmental influences apparently account for about half of the variation in personality traits. तो एनवायरनमेंट का भी half of the influence means 50% role environment का भी होता है, लेकिन जेनेटिक्स का रोल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग माना गया है। फिर यहाँ पे क्लासिक स्टडी है जिसमें इन्होंने कल्चर के बेस पे बताया है कि कैसे पर्सनालिटीज़ बदलती हैं, और ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टडी है यहाँ पे जो 64 कंट्रीज़ में करी थी अक्रॉस द वर्ल्ड। और यहाँ पे जो डेटा कलेक्ट हुआ था उसके बेस पे पता चला कि हमारा कल्चरल बेस्ड भी पर्सनालिटी में बहुत डिफरेंस आ जाता है। जैसे पहली एक चीज़ है इंडिविजुअलिज्म, कलेक्टिविज्म, जो मैंने पहले भी बहुत बार ये वर्ड यूज़ करे हुए हैं। इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर कौन सा होता है? जैसे हमारे एशिया का कल्चर है, इंडिया का कल्चर है, चाइना का, सॉरी इंडिविजुअलिस्टिक हो गया जो वेस्टर्न कल्चर है, कलेक्टिविस्टिक हमारा एशिया का है। तो इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर है जो वेस्टर्न कंट्रीज का होता है, जहाँ पे लोग अ, अपने आप को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, अपने सेल्फ को, और ज़्यादा सोशल नहीं होते हैं, वो सिर्फ अपनी खुद का और अपनी इमीडिएट फैमिली का ही ज़्यादा वो केयर करते हैं। और वहाँ पे अगर किसी के फ्रेंड्स होते भी हैं तो वो इस वजह से होते हैं क्योंकि उनकी एक्टिविटी सिमिलर है या उनके कुछ इंटरेस्ट सिमिलर है जिसके ऊपर वो बात कर सकते हैं, या फिर वो किसी सोशल ग्रुप में है। ऑटोनॉमी वहाँ का एक बहुत बड़ा ट्रेट होता है लोगों में। ऑटोनॉमी मतलब खुद अपनी लाइफ को कंट्रोल कर पाना, अपने एक्शंस को कंट्रोल कर पाना। तो वहाँ पे autonomy, youth, security of the individual, equality, ये सब चीज़ों को बहुत वैल्यू मिलती है इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर्स में। अगर कलेक्टिविस्टिक की बात करें तो यहाँ पे लोग आपस में बहुत ज़्यादा एक ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, फैमिलीज़ को बहुत ज़्यादा वैल्यू मिलती है कलेक्टिविस्टिक कल्चर में। अ, जैसे ग्रैंड पेरेंट्स को, अंकल्स को, जैसे आपको इंडिया का कल्चर में दिखता है कि एक बड़ी फैमिली ज़्यादा देखने को मिलती है। आजकल थोड़ा ट्रेंड चेंज होता जा रहा है, लेकिन कल्चर हमारा अभी भी कलेक्टिविस्टिक में ही आता है, क्योंकि हम अपने एक्सटेंडेड फैमिली को भी बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं। हमारी फैमिली से लॉयल्टी होती है काफ़ी ज़्यादा, और इंडिविजुअल से पहले फैमिली को आगे हम प्लेस करते हैं। हम पहले ये देखते हैं कि फैमिली को कैसे आगे बढ़ाना है, अपने खुद के अकेले के लिए नहीं देखते हैं। हमारे लिए ग्रुप मेंबरशिप बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और लेकिन परमानेंट होती है। ऐसा नहीं है कि हम लोग सिर्फ एक शेयर्ड इंटरेस्ट की वजह से ही किसी से बात करते हैं। और इस कल्चर में, हमारे कल्चर में tradition, respect for elderly, group security, इस तरह की चीज़ों को वैल्यू दिया जाता है। तो ऐसे में कौन से लोग आते हैं, जैसे जापान हो गया, चाइना, कोरिया, मैक्सिको, इंडिया भी आ जाएगा। और जो मैंने इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर की बात की थी, उन, उस, उस कल्चर में यूनाइटेड स्टेट्स और ग्रेट ब्रिटेन, ये सब लोग आ जाएंगे। तो ये एक फ़र्क हो गया पर्सनालिटी का कल्चर के वजह से। दूसरा है पावर डिस्टेंस। पावर डिस्टेंस का मतलब है degree to which less powerful member of a culture accept and even expect that the power within the culture is held in the hands of a select few. तो पावर डिफरेंस है जब किसी कल्चर में लोग ये मान लेते हैं और वो एक्सपेक्ट भी यही करते हैं कि जो पावर है इस कल्चर में बिल्कुल कुछ थोड़े से लोगों के पास ही है, सबके पास नहीं है पावर। तो जो पावरफुल लोग हैं वो बहुत थोड़े से लोग हैं ऐसे। कंट्रीज जैसे कि फिलीपींस हो गई, मैक्सिको हो गई, अरब कंट्रीज हो गई और इंडिया भी, उन सब में ये इस चीज़ की एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई मानी जाती है कि कल्चर के अंदर कुछ ही लोग ऐसे हैं जो बहुत पावरफुल हैं। और जो Austria, Sweden, Australia, Great Britain ये लोग हैं वो इस चीज़ को नहीं मानते कि पावर सिर्फ कुछ लोगों के पास है। इनके अकॉर्डिंग पावर हर एक के पास है और हर एक इंडिविजुअल के पास है, वो अपने आप को और ज़्यादा पावरफुल बना भी सकता है। फिर मैस्कुलिनिटी और फेमिनिटी पे भी बात होती है। अब जैसे जो कल्चर है, जो मैस्कुलिन कल्चर है, जो जिसको हम मैस्कुलिन कहेंगे, वो वहाँ पे वो लोग असर्टिव होते हैं, कॉम्पिटिटिव होते हैं, although more so for men, मतलब ये ज़्यादातर मेल्स की बात कर रहे हैं। एंड फेमिनिन कल्चर में लोग थोड़े से मॉडेस्ट होते हैं, केयरिंग होते हैं। तो जो फेमिनिन कल्चर है वहाँ पे दोनों ही मेल और फीमेल दोनों ही उनके अंदर केयरिंग वैल्यू ज़्यादा होती है। और जो मैस्कुलिन कंट्रीज़ है वहाँ पे मेल में असर्टिवनेस ज़्यादा होती है as compare to female. Males बहुत असर्टिव और कॉम्पिटिटिव कॉम्पिटिटिव होते हैं। इस वजह से क्या हो जाता है, जो मैस्कुलिन कल्चर है उनमें एक डिफरेंस हो जाता है दोनों के बीच में, मेल और फीमेल्स के बीच में। तो इस तरह की कंट्रीज़ जो है वहाँ पे इक्वालिटी थोड़ी सी कम होती है लोग मेल फीमेल जेंडर में, क्योंकि मैस्कुलिन कल्चर है तो मैस्कुलिन के ऊपर ज़्यादा फोकस होता है, लेकिन फेमिनिन कल्चर में दोनों बराबर माने जाते हैं।
तो अब इसमें जैसे एग्जांपल दिया हुआ है कि Japan, Austria, Venezuela, Italy, Switzerland, Mexico, Ireland, Jamaica, the United States, Great Britain, ये सारे क्या हैं, ये मैस्कुलिन कंट्रीज हैं। मतलब यहाँ पे जो मेल्स होंगे वो बहुत कॉम्पिटिटिव टाइप के होंगे, लेकिन फीमेल्स बहुत ही सबमिसिव टाइप की होंगी। और जो दूसरे इन्होंने लिखे हैं जैसे Sweden, Norway, Netherland, Denmark, Costa Rica, ये सारी जगह पे फेमिनिन कल्चर है, तो यहाँ पे आपको मेल और फीमेल दोनों ही बहुत केयरिंग दिखेंगे। फिर uncertainty avoidance, some cultures are more tolerant of uncertainty, मतलब कुछ कल्चर ऐसे होते हैं जो अनसर्टेनिटी को टॉलरेट कर लेते हैं, और कुछ कल्चर होते हैं जो अनसर्टेनिटी को या एम्बिगुटी मतलब कंफ्यूजन उसको बिल्कुल टॉलरेट नहीं कर पाते हैं। तो उनके वहाँ पे स्ट्रिक्ट रूल्स होते हैं, स्ट्रिक्ट लॉज होते हैं, बहुत सिक्योरिटी होती है, क्योंकि उनको अनसर्टेनिटी बिल्कुल पसंद नहीं है। So culture that are more accepting of uncertainty are tolerant of different opinions and have fewer rules. जो कल्चर, जो कंट्रीज में ऐसा कल्चर है जो अनसर्टेनिटी को टॉलरेट कर सकते हैं, वहाँ पे लोगों की डिफरेंट ओपिनियन को एक्सेप्ट किया जाता है और वहाँ पे रूल्स भी कम होते हैं, और वो डिफरेंट रिलीजियस बिलीफ्स को भी एग्जिस्ट करने देते हैं। जैसे हमारे अपने इंडिया में भी ये सब चीज़ें, रूल्स थोड़े इतने ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं हैं, लोगों की ओपिनियंस मानी जाती है और बहुत सारे रिलीजियस बिलीव्स हैं अलग-अलग। They tend to allow many different religious beliefs to exist side by side, और ये लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल भी होते हैं। देन अनसर्टेनिटी अवॉइडिंग कंट्रीज, जहाँ पे उनको बिल्कुल अनसर्टेनिटी नहीं पसंद है, हर चीज़ कंट्रोल में रखना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे जो कुछ नाम दिए हुए हैं बहुत सारे, तो यहाँ पे क्या है, ये जो है यहाँ पे रूल्स बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं। तो ये इन्होंने बताया है कि कैसे पर्सनालिटी लोगों की, मतलब एज अ ग्रुप ये बात कर रहे हैं कि लोगों की पर्सनालिटी कल्चर के बेस पे किस तरीके से फ़र्क हो जाती है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम असेसमेंट ऑफ पर्सनालिटी के बारे में बात करेंगे, मतलब कि हम पर्सनालिटी को कैसे चेक करते हैं, कैसे असेस करते हैं, कैसे पता करते हैं कि कौन सी पर्सनालिटी है। इसमें कुछ टेस्ट हैं, जैसे इंटरव्यू हो गया, प्रोजेक्टिव बिहेवियर, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thanks for watching.